ये एक विक्षिप्त विक्षिप्त व्यक्ति था और हमारे मुख्यमंत्री फराख दिल हैं, उन्होंने तुरंत उसे माफ़ किया।
हम्म।
लेकिन सुरक्षा में चूक है, सुरक्षा को चौक चौबंद करना है। हमारे मुख्यमंत्री हैं और हमारे लिए प्राइड हैं, हमारे दिल, हमारे मुख्यमंत्री का दिल इतना बड़ा है कि उन्होंने उसे माफ़ किया।
बिहार के मुख्यमंत्री इन दिनों धन्यवाद यात्रा पर हैं। लगातार मुख्यमंत्री तमाम जगहों पर जा रहे हैं और लोगों से आशीर्वाद ले रहे हैं। लोगों ने जो उनको प्यार दिया है, उनको सम्मान दिया है, उसका वो आभार जताने के लिए पूरे बिहार का भ्रमण कर रहे हैं। और इस इसी बीच मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बख्तियारपुर पहुंचे थे और कल एक दुखद घटना जो है वो उनके साथ हो गया। हालांकि इस तरह की घटना की निंदा तमाम लोग कर रहे हैं। आपको जैसा कि पता है कि कल मुख्यमंत्री जब बख्तियारपुर में थे तो एक शख्स ने उन पर पीछे से हमला कर दिया था, लेकिन मुख्यमंत्री ने बाद में उस पर किस तरह की कोई कार्रवाई नहीं करने की मांग की और उन्हें माफ करने का भी भरोसा और आश्वासन अपने अधिकारियों को दिया है। लेकिन इसी पूरे मुद्दे पर लेकर के आज बिहार विधानसभा में खूब जोरदार हंगामा हुआ है, कई मुद्दे उठे हैं और इन्हीं तम तमाम मुद्दों पर आज बातचीत करने के लिए इस वक्त हमारे साथ JDU के महासचिव हर्षवर्धन जी हैं, उनसे हम जानना चाहेंगे। हर्षवर्धन जी, बहुत दुखद घटना कल हो गई, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सुरक्षा में चूक हो गई है। सबसे पहले तो इसको किस रूप में आप देखते हैं?
देखिए, एक विक्षिप्त विक्षिप्त व्यक्ति था और हमारे मुख्यमंत्री फराख दिल हैं, उन्होंने तुरंत उसे माफ़ किया।
हम्म।
लेकिन सुरक्षा में चूक है, सुरक्षा को चौक चौबंद करना है। हमारे मुख्यमंत्री हैं और हमारे लिए प्राइड हैं, हमारे देश के लिए धरोहर हैं, हमारा बिहार उन्हीं के कारण है आज जो स्थिति अच्छी हुई है, इसलिए उनकी सुरक्षा बहुत ज़रूरी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसमें कहीं ना कहीं सुरक्षा में चूक है जिसको कि आगे से ध्यान देना चाहिए।
हम्म।
लेकिन हमारे मुख्यमंत्री का दिल इतना बड़ा है कि उन्होंने उसे माफ़ किया।
हम्म।
और मुझे लगता है कि उन्होंने जब माफ़ कर दिया है तो बाकी बातें ख़त्म हो जाती हैं, लेकिन सुरक्षा का जो मैटर है उसको ध्यान, उसको और चौक चौबंद करना चाहिए।
हम्म। हम्म। तो आप लोगों ने माफ़ कर दिया, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने माफ़ कर दिया, लेकिन विधानसभा में आज ये मुद्दा बहुत गर्मा गया है। डीजीपी पर सीधे सवाल उठने लगे हैं। विपक्ष जो है, आरजेडी के कई नेता हैं, उन्होंने विधानसभा अध्यक्ष से यह सिफारिश कर दी कि बिहार में लॉ एंड ऑर्डर ठीक नहीं है, सुशासन ठीक नहीं है। जब मुख्यमंत्री के साथ ऐसा हो सकता है तो आम लोगों के साथ कैसा हो सकता है, डीजीपी को तुरंत हटाया जाए।
देखिए, दुर्घटना की तरह एक चीज़ है, ये दुर्घटना है, ये कोई प्लान किया हुआ या किसी तरह का एक विचित्र व्यक्ति आता है या धक्का दे देता है या जो भी करता है, ये इस तरह का मैटर था।
जी।
ये कोई आ, सरकार के लैप्सेस, कोई मतलब कानून का या फिर लॉ एंड ऑर्डर का लैप्सेस नहीं है।
हम्म। हम्म।
ये एक मतलब विक्षिप्त आदमी था, ये दुर्घटना की तरह है कि कोई गाड़ी के आगे आके कूद जाए, अपना जान दे दे या कुछ उस उस टाइप का एक घटना है।
हम्म। हम्म।
तो इस घटना को इस तरह का तूल देने की ज़रूरत नहीं है।
डीजीपी पर विपक्ष जो है वो सवाल उठा रहे हैं कि डीजीपी सही से काम नहीं कर रहे हैं बिहार।
डीजीपी का जो काम है मुख्यमंत्री का, मतलब डीजी अगर कोई आता है, कोई दुर्घटना होती है, दुर्घटना के लिए डीजीपी नहीं, कोई कोई प्लान करके कोई तरह से इस तरह से कोई काम किया जाता या कोई षड्यंत्र होता, उसको अगर नहीं तोड़ पाती पुलिस तो डीजीपी पे बात आती।
हम्म। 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 हम्म।
अच्छा, दूसरा सवाल सर मेरा ये रहेगा कि बिहार में जैसा कि आप देख रहे हैं इन दिनों मुकेश सहनी अब पूरी तरह से बागी हो चुके हैं। आज सुबह में टी पार्टी में तमाम लोग जो हैं राज्यपाल से भी मिले हैं, उनको हटाने की सिफारिश की जा रही है। बीजेपी बहुत ज़्यादा प्रेशर उस पर लगा रही थी मुकेश सहनी को लेकर के, उस पूरे मसले पर आपकी क्या राय है?
देखिए, मुकेश सहनी पहले राजद के साथ थे।
हम्म,
चुनाव के टिकट के घोषणा के दिन वो मंच से उठे और चले गए बीजेपी में।
हम्म, हम्म,
बीजेपी के लोगों से उनकी क्या बात हुई इस पर हम लोग बहुत नहीं जानते हैं, बट ये मैटर डायरेक्ट मतलब होता है ना, सीधा सीधा बीजेपी का है।
हम्म,
बीजेपी ने उनको फिर प्रश्रय दिया, फिर उनको सीटें भी अपने कोटे से ग्यारह सीट भी दी, जिसमें से वो चार सीट जीते भी और वो चुनाव लड़े।
हम्म, जी, हम्म,
और फिर उसके बाद बीजेपी ने उनको अपने कोटे से राज्यसभा का सॉरी, परिषद का दिया और परिषद के देने के बाद मंत्री भी बनाया।
हम्म, परिषद का, जी, हम्म,
तो जब मंत्री बनाया और उनके साथ उनका था तो उनका क्या कोऑर्डिनेशन था, वो ये उनका काम है, ये JDU काम नहीं। JDU इसमें ना तीन में है ना तेरह में है, इसमें कहीं हम लोगों का कोई बात नहीं है, क्योंकि हम उनको पूरा पार्ट ही मान रहे थे और JDU क्या पूरा मतलब सरकार भी और सब लोग मान रहे थे कि वो बीजेपी के पार्ट हैं और बीजेपी का उन पर ध्यान है और बीजेपी से उनका अपना एक कोऑर्डिनेशन है।
हम्म, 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 जी, हम्म,
अब उन लोगों का क्या कोऑर्डिनेशन टूटा, किस बात पे अलग हो रहे हैं, क्या बात का दुख था, क्यों उनको मंत्री से हटाने की बात हो रही है, कहाँ उनको उनके विधायक चले गए बीजेपी में, बोचहा में दोनों लोगों ने टिकट दिया।
हम्म, हम्म, बीजेपी में, हम्म,
तो ये बीजेपी और उनका एकदम मैटर है, हम लोगों को इसमें कोई बहुत कहना नहीं है।
हम्म, हम्म, जी। अच्छा, एक अंतिम सवाल, आज विधानसभा में ये देखने को मिला कि कश्मीर फाइल्स जो मूवी है उसका टिकट बिहार सरकार जो है वो लोगों को दे रही है, खास करके जो विधायक है उनको फ्री में बांट रही है, ये आज मुख्यमंत्री ने कहा है। इस पर आरजेडी के जो लोग हैं, नेता हैं, उन्होंने टिकट को आज विधानसभा में ही फाड़ दिया और ये आरोप लगाया है कि कश्मीर फाइल के मुद्दे को लेकर के बिहार में भगवा रंग किया जा रहा है, भगवाकरण किया जा रहा है।
देखिए, किसी पिक्चर को दिखाने से किसी के दिल में कि, मतलब कोई मतलब नहीं है कि किसी पिक्चर को या सिनेमा देखने से, सिनेमा के बारे में अगर कोई जानकारी है या पुराना इतिहास है कोई कश्मीर का, उसको अगर दिखाया गया है, किसी को कहीं किसी को दिक्कत हुई है, कहीं नहीं, पुरानी भी बातें होती रही, इस पे बहुत से लेख छपे हैं, बहुत से किताबें हैं, बहुत से आर्टिकल्स आए हैं, मैंने कई कई बार पढ़ा भी है इसको।
हम्म, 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 बिल्कुल,
तो इसलिए जितना बात उन्होंने लिखा उससे और भी विभत्स बातें भी कई बार हम लोगों ने पढ़ी है जिसमें आ, तो इसलिए ऐसा नहीं है कि कोई इसको भगवा रंग दिया जा रहा है या कुछ भी किया जा रहा है।
हम्म, जी,
कोई भी आपको है, आपका मन है, आप देखिए, आप देखकर आपको समझना चाहिए कि पिक्चर में देखकर आप उसमें से क्या सीखते हैं, क्या छोड़ते हैं।
हम्म,
वो तो बोलते हैं ना, मेरी बात के माने दो, जो अच्छा लगे उसे अपना लो, जो बुरा लगे उसे जाने दो।
हम्म, हम्म,
अगर आपको लगता है कि ये गलत है तो उसका ध्यान मत दीजिए, अगर अच्छा है तो आपको तो जानना है ना। इसलिए कि इतना हंगामा हो रहा था कि कोई भी आदमी, हम भी चाहेंगे कि हर व्यक्ति जो हंगामा कर रहा है पहले पिक्चर देख ले, फिर पिक्चर देखने के बाद आप डिसाइड करिए कि वो सही है या गलत है।
हम्म, जी, हम्म, हम्म। हम्म।
अगर विधायक हल्ला कर रहे हैं कश्मीर फाइल्स पे, तो कश्मीर फाइल्स को एक बार देख तो लीजिए, उसके बाद आपको लगता है कि इसमें हल्ला करने की ज़रूरत है तो करिए, नहीं करने की ज़रूरत है तो नहीं करिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
पिक्चर तो बनती रहती है, कितनी पिक्चर इस देश में बनी है और हर तरह की चीज़ें वो वॉर पे बनी है, हर चीज़ों पे बनी है।
हम्म। हम्म।
तो इसमें क्या है, कई बार आदमी कहता है अगर कोई कंट्रोवर्सी है तो भाई आप जाके देख लीजिए।
बिल्कुल।
तो देखने के लिए अगर टिकट है तो जाइए देखिए, नहीं देखना चाहते हैं मत देखिए, इसमें कौन सी बड़ी बात है, इसके लिए इतना हंगामा करने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म। बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए।
धन्यवाद।
साफ तौर पर इस वक्त हमारे साथ Harshvardhan सिंह थे। साफ तौर पर उन्होंने बिहार की राजनीति पर कई प्रकाश डाले और जो मुद्दा इस वक्त बिहार की राजनीति में सबसे गर्म है मुकेश सहनी को लेकर और साथ ही साथ कल की घटना को लेकर के, उनसे भी उन्होंने पूरी तरह से रूबरू कराया है। अगर अब तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर दीजिए। वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।